टीवी के महादेव Mohit Raina को लेकर एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। शादी के महज 11 महीने बाद ही मोहित अपनी पत्नी अदिति शर्मा से अलग हो गए हैं। तमाम मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि मोहित की पर्सनल लाइफ में बहुत उथल पुथल हो गई है। वो अपनी पत्नी से अलग रहने लगे हैं। मोहित ने इस पूरे मामले पर चुप्पी साध रखी है और इसीलिए लोगों का शक और ज़्यादा बढ़ गया है। मौनी राय से रिश्ता टूट जाने के बाद Mohit Raina बहुत अकेले पड़ गए थे। इसके बाद अचानक मौनी ने बिजनेसमैन सूरज नाम्बियार से शादी का ऐलान कर दिया, लेकिन तभी अचानक मौनी की शादी से ठीक 27 दिन पहले 1 जनवरी को मोहित ने अचानक अपनी शादी की तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट कर सबको हैरान कर दिया था। मोहित ने अदिति शर्मा संग 7 फेरे ले लिए, लेकिन इस शादी की खबर किसी को कानों कान नहीं लगी। मोहित के बाद 27 जनवरी को मौनी राय ने शादी रचाई। कई लोगों ने इसे मोहित का बदला भी कहा। मोहित अपनी पत्नी के साथ बहुत खुश थे, लेकिन तभी अचानक खबर आई कि मोहित पत्नी से अलग हो गए हैं। मोहित इंस्टाग्राम पर खूब एक्टिव रहते हैं, लेकिन बीवी के साथ उन्होंने अपनी आखिरी तस्वीर 6 महीने पहले 1 जून को शेयर की थी। इसके बाद बीवी के साथ उनकी कोई पोस्ट नहीं है। यहां तक कि दिवाली जैसे त्यौहार पर मोहित ने अपनी पत्नी के साथ कोई फोटो शेयर नहीं की, जबकि उनकी पत्नी के साथ ये पहली दिवाली थी। पत्नी से अलग होने की खबरों पर मोहित की चुप्पी ने सबको परेशान कर दिया है। फिलहाल जब तक मोहित इस पर कुछ नहीं बोलते तब तक कुछ भी कहना बहुत जल्दबाजी होगी, लेकिन अगर मोहित का घर टूटता है तो इससे उनके लाखों फैंस का दिल जरूर टूट जाएगा। आप क्या कहेंगे इस पर? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।